ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो। अगर आपके जीवन में कोई भी बुरी घटनाएं, कोई भी नकारात्मक घटनाएं होने वाली है तो उससे पहले भगवान भोलेनाथ आपको कुछ संकेत देते हैं। बहुत सारे जातक उन संकेतों को पहचान जाते हैं, लेकिन बहुत सारे जातक उन संकेतों को नहीं पहचानते हैं। पहली बात तो यह है कि हमें कौन से संकेत मिलते हैं जब हमारे जीवन में चीजें खराब या हमारे साथ कोई बुरी घटना होने वाली है। साथ ही साथ अगर वो संकेत हमें मिल रहे हैं तो हमें कौन से प्रयोग और कौन से उपाय करना चाहिए कि उस संकट को टाल दिया जाए। ज्यादातर जातक जब संकट आ जाता है तब वो जागरूक होते हैं, तब वो समझ आता है कि अब हम क्या करें। लेकिन अगर संकट आने से पहले ही हमें चीज़ों को सही से समझ लें तो संकट को टाला भी जा सकता है। साथ ही साथ संकट को टालने के साथ हम उस संकट के उपाय उपचार भी कर सकते हैं। और साथ ही साथ यह भी है कि हम उस संकट को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं, कहाँ हमारी गलती है, कहाँ हमने चीज़ों को सही नहीं किया, उन सभी चीज़ों पर हम फर्क कर सकते हैं। तो इस वीडियो में बहुत ही विस्तार पूर्वक हम समझने वाले हैं कि कौन से ऐसे रीज़न हैं, कौन से ऐसे कारण हैं और कौन से ऐसे संकेत हैं जो हमें मिलते हैं जिससे कि हम यह समझ पाएँ कि हमारे जीवन में आने वाले समय में जो चीज़ें हैं वो नकारात्मक होने वाली है। यह वीडियो डराने के लिए नहीं है, यह वीडियो आपकी मदद के लिए है। साथ ही साथ इस वीडियो में यह भी बात है कि आप अपनी खुद की मदद कर पाएं। इन संकेतों को समझकर आप अपने जीवन में कोई भी नकारात्मक वे हो रहा है तो उसे आप बच सकते हैं और अपनी मदद कर सकते हैं। बस निवेदन यही है कि इस वीडियो को आखिरी तक देखना, साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा पूरा देखने के बाद। और अगर आप चाहते हैं अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना, अर्थात जीवन में कोई परेशानी तकलीफ से गुजर रहे हैं, स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, आप आएं, व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। उसका फीस शुल्क लागू है दोस्तों। जन्म तारीख जन्म समय बताना अनिवार्य है। तो हम आप आते हैं कौन से संकेत हमें मिलते हैं। सबसे पहला संकेत है कि अगर आपका मन बहुत उदास हो कहीं दिनों से, आपको किसी भी काम को करने में मन नहीं लग रहा है, आप कहीं भी देखते हैं खुद में नकारात्मकता देखते हैं, मन बहुत नेगेटिव हो चुका है, जो भी चीज़ें सोचते हैं नकारात्मक सोचते हैं, इर्द गिर्द सब चीज़ें नकारात्मक चल रही है, नकारात्मक खबरें सुनने में आ रही है और मन बहुत ज़्यादा इस तरह से लग रहा है कि बहुत ज़्यादा नेगेटिव फील हम कर रहे हैं। ऐसी परिस्थितियां और ऐसे संकेत अगर आपको मिल रहे हैं तो आप अपने आसपास एक नेगेटिव वाइब्रेशन क्रिएट कर रहे हैं और आने वाले समय में आपको कोई नकारात्मक या कोई भी ऐसी खबर मिलने वाली हो जो आपके हित की नहीं हो। इसलिए इसका प्रयोग भी मैं बताऊंगा, उपाय भी बताऊंगा, उसे भी समझ लें। दूसरा संकेत यह है कि बार-बार आपका जो सामना हो रहा है झूठे लोगों से हो रहा है। आप देख रहे हैं कि ये झूठ बोल रहा है, आपको पता है कि ये व्यक्ति का व्यवहार क्या है, तो बार-बार खराब लोगों से हमारा संपर्क बढ़ रहा है, तो वो भी एक हमारे लिए नकारात्मक संकेत है, वहां भी सावधान होने की आवश्यकता है। तीसरा है कि सपने बे इस तरह के सपने आना कि जिन सपनों का कोई सेंस ना हो। सेंस से मतलब है कि बहुत नेगेटिव, बहुत डार्क सपने आ रहे हैं, चाहे वो खुद से जुड़े हो, कोई परिवार के व्यक्ति से जुड़े हो, बहुत डार्क, बहुत नकारात्मक सपने आ रहे हैं। इस तरह के सपने भी अगर आ रहे हैं तो यह भी जो संकेत है वह भी नकारात्मक संकेत है दोस्तों। चौथा संकेत यह है कि आप नास्तिक हो जाना भी नकारात्मक संकेत है। नास्तिक होने से मतलब है कि ईश्वर से मन उठ जाना, ईश्वर पर विश्वास न होना, ऐसे बहुत सारे जातकों के साथ होता है। तो ये भी, इसके पीछे रीजन एक राहु है और दूसरा जो ग्रह होता है वो कई बार शुक्र होता है कि हम बहुत ज्यादा व्यक्ति प्रैक्टिकल सोचने लग जाता है, बहुत ज्यादा खुद को बुद्धिमत समझने लग जाता है, इस वजह से भी होता है। इसके अलावा अगला जो संकेत यह भी मिलता है कि व्यक्ति जो है वो खुद के खुद को खुद ऑब्जर्व नहीं कर पाता, मतलब मैं क्या कर रहा हूँ, कैसे कर रहा हूँ, खुद पर जो कंट्रोल है उसका, वो कंट्रोल जैसे खो देता है। इमोशनल कंट्रोल हो गए, निर्णय लेने का कंट्रोल हो गए, तो ये सभी चीज़ों का खोना अपने आप में एक नकारात्मकता को दर्शाता है। खैर, अगर ये कोई भी संकेत आपको मिल रहे हैं तो घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। एक हल, एक उपाय मैं आपके साथ साझा कर रहा हूँ। अगर आप इसे करेंगे आपको बहुत फायदा मिलेगा और इस तरह की जितनी सारी परेशानियां इनसे आप हमेशा के लिए बाहर आ जाएंगे। बस यहाँ से इन हलों को बहुत अच्छे से समझें। अगर वीडियो यहाँ तक अच्छा लगा हो तो लाइक करना, कमेंट्स में भोलेनाथ का नाम लिखना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। सबसे पहला हल आपको करना है, जो पहला जो संकेत मिलता है कि बहुत नेगेटिव फील कर रहे हैं, बहुत नकारात्मक हो रहे हैं, ऐसी कंडीशन में खुद को बहुत ज़्यादा गुरु मंत्र की ओर हमें डाइवर्ट करना होगा। नमः शिवाय मंत्र का जाप करें, गणेश मंत्र का जाप करें, महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें, बजरंग बाण का पाठ करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें। जब आप पाठ करना शुरू करेंगे तो ये नकारात्मकता धीरे धीरे चले जाएगी और स्वाभाविक रूप से कोई भी आपके साथ बुरी घटना नहीं होने वाली है। सब चीज़ें बेहतर होगी, अच्छी होगी और आपके जीवन में जितनी सारी कठिनाइयाँ, परेशानियां धीरे धीरे खत्म हो जाएगी। तो क्रिएट पॉजिटिविटी, वो हमारे इर्द गिर्द एक अच्छी पॉजिटिव एनर्जी क्रिएट करेगा और जितने सारे ये लोग हैं, जितनी सारी नेगेटिविटी हमारी हो रही है, उनसे हम बच जाएंगे। दूसरा है कि नकारात्मक लोगों से मिलना, मतलब बहुत ज़्यादा जो फ्रॉड लोग हैं, जो धोखेबाज लोग हैं, जो झूठ बोलते हैं बातों बातों पर, ऐसे लोगों से हमारा संपर्क बढ़ना। ऐसी स्थिति में आप कम बोले, क्योंकि वो आप कम बोले, आप सिर्फ सुने, समझे, ऑब्जर्वेशन करें। आप ये कतई ना करें कि आप बढ़ चढ़कर उसमें भाग लें, आप सुने और समझे। जब सुनेंगे समझेंगे, बहुत सी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएगी और आपको रास्ता भी मिल जाएगा। ये बहुत ही शॉर्ट और स्वीट रास्ता है, लेकिन इसके लिए एक मूल बात है कि आपको ऑब्जर्वेशन आपका बड़ा अच्छा होना चाहिए और वो होता है सुनने से, समझ, समझने से। तीसरा है कि फिर भी आपको लगता है ऐसे मन में कि मेरे साथ कुछ खराब होने वाला है, गलत होने वाला है, तो झूठ बोलना बंद करें। बहुत से लोग झूठ बोलते हैं, सच नहीं बताते हैं, तो जो एक्चुअल सच है वो बताएं, झूठ बोलने से बचें और किसी भी परिस्थिति से घबराने की आवश्यकता नहीं। मन में डर और वहम मत रखो और एक अज्ञात डर मत रखो कि ऐसा हो जाएगा, यह चीज़ें मेरे साथ हो जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। इस तरह का अगर डर आपके मन में रहेगा तो कभी भी आपको सफलता नहीं मिलेगी और आपके जीवन में वो डर सच होता दिखाई देगा।
गुरु मंत्र का जाप करें, अपने घर के आसपास जो भी शिवालय हो वहां पर दो वक्त शिवालय जाना शुरू करें और कितनी भी बुरी परिस्थितियां हो अपने गुरु मंत्र को मत छोड़ना। नहीं है गुरु मंत्र, नमः शिवाय मंत्र का जाप करना। आने वाले कुछ समय में आप देखेंगे कि आपके जीवन में एक बहुत बड़ा सकारात्मक बदलाव आएगा। आपके जीवन में वह चीजें होगी जिसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट्स में जरूर बताइए वीडियो आपको कैसा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें। और चाहते हैं अगर अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना, स्क्रीन के ऊपर नंबर चल रहे हैं, आप आएँ व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। उसका फीस शुल्क लागू है दोस्तों। जन्म तारीख, जन्म समय, जन्म स्थान पता होना अनिवार्य है और जो मुझसे मदद हो पाएगी मैं आपकी अवश्य रूप से करूंगा। ओम नमः शिवाय।